डियर स्टूडेंट, I hope आप सभी ने अपना सैनिक स्कूल का स्कोर कार्ड चेक कर लिया होगा और आपको ये भी पता चल गया होगा कि आपने क्वालिफाई किया है या डिस्क्वालीफाई किया है, क्या रैंक आपने हासिल की है, ये सारी बातें आपको पता चल चुकी होंगी। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि सैनिक स्कूल ने इसी वर्ष से एक नया प्रोसेस ई काउंसलिंग का प्रोसेस स्टार्ट किया है। अब ये ई काउंसलिंग है क्या, ई काउंसलिंग किस तरीके से हमें करनी है, ई काउंसलिंग करें या नहीं करें, ई काउंसलिंग ज़रूरी है या नहीं है, ये सारी बातें मैं आपको स्टेप से बताने वाला हूँ। डियर स्टूडेंट, आपको स्क्रीन पर सैनिक स्कूल कक्षा छः का जो स्कोर कार्ड है वो आपको दिखाई दे रहा होगा। स्कोर कार्ड को हम जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको सैनिक स्कूल ऑप्टेड, यानी कि आपने किस सैनिक स्कूल से अपना फॉर्म फिल किया है तो वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। सैनिक स्कूल चित्तौड़गढ़, जैसे इस बच्चे ने सैनिक स्कूल चित्तौड़ के लिए अपना फॉर्म अप्लाई किया है और आप क्वालिफाई हैं या नहीं हैं ये भी आपको इसमें रिजल्ट का जो कॉर्नर है इसमें आपको दिखाई देगा। Qualified in the written test for SS and NSS. यहाँ एसएस और एनएसएस से मतलब क्या है? एसएस का मतलब होता है सैनिक स्कूल, जो ओल्ड सैनिक स्कूल हैं, 33 सैनिक स्कूल इंडिया में टोटल ओपन है, ये उन स्कूलों की बात हो रही है। एनएसएस, एनएसएस का मतलब होता है न्यू सैनिक स्कूल, यानी कि जो नए Sainik school, Indian, ministry of defence ने ऑपरेट किए हैं, ये उनके लिए है। और आपने किस किस स्कूल के लिए अप्लाई किया है ये इसमें बताना चाह रहा है। अब ई काउंसलिंग क्या होती है? ई काउंसलिंग के लिए प्यारे विद्यार्थियों, आपको अपने स्कोर कार्ड में पॉइंट नंबर सिक्स के ऊपर एक वेबसाइट का लिंक दिखाई दे रहा है। इस वेबसाइट के लिंक पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करके आपको एक नया इंटरफेस दिखाई देगा। यह interface all India Sainik school A I S S A C, यानी कि all India Sainik school admission counselling का ये इंटरफेस ओपन हो चुका है, यानी कि ये A I S S A C की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। यहाँ से आप ई काउंसलिंग कर सकते हैं। अब ई काउंसलिंग करनी किस तरीके से है, जैसा कि आपको लेटेस्ट न्यूज़ के कॉर्नर में आपको दिखाई दे रहा है, welcome to Sainik school e counselling portal, e counselling for admission into existing new Sainik school will commence shortly, kindly visit portal for latest updates. यानी कि जो ई काउंसलिंग की प्रोसेस है वो अभी स्टार्ट नहीं हुई है और ई काउंसलिंग के लिए आपको proper A I S S A C की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहना पड़ेगा, जिससे आपको पता चल सके कि सैनिक ई काउंसलिंग स्टार्ट हुई है या नहीं हुई है। अब ई काउंसलिंग है क्या?
प्यारे विद्यार्थियों, जिस भी स्टूडेंट ने अपना Sainik स्कूल का जो एग्ज़ाम है वो क्वालिफाई कर लिया है तो उनके लिए ये ई काउंसलिंग ज़रूरी है। ई काउंसलिंग में करना क्या है, जैसे ही ई काउंसलिंग ई काउंसलिंग की प्रोसेस स्टार्ट होगी तो उसमें जिस भी सैनिक स्कूल से आपने फॉर्म अप्लाई किया है उस सैनिक स्कूल को चूज करना होगा। अगर आपने न्यू सैनिक स्कूल के लिए अप्लाई किया है तो न्यू सैनिक स्कूल की जो चॉइसेस हैं वो इसमें आपको फिल करनी होंगी, यानी कि आपको पांच चॉइसेस में फिल करनी पड़ेंगी और उसके बाद आपकी नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट होगी। उसी के अकॉर्डिंग आपको सैनिक स्कूल दी जाएगी। जो आपने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं उनके अकॉर्डिंग जो टॉप रैंक के कैंडिडेट हैं, टॉप रैंक के कैंडिडेट के अकॉर्डिंग आपको सैनिक स्कूल प्रोवाइड करवाई जाएगी। फिर इसके बाद में आपकी मेडिकल वगैरह की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। ई काउंसलिंग के लिए आपको AISSEE की official Website पर आपको विजिट करना है। विजिट करने के बाद में आपको जिस साइड में एक लॉगिन का पोर्टल दिखाई दे रहा होगा, लॉगिन के पोर्टल पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें साइन इन का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। साइन इन, इसमें आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड इसमें फिल करना होगा और उसके बाद में साइन इन करना है और उसके बाद में अपने इस प्रोसेस को कंप्लीट करना है। ये प्रोसेस ई काउंसलिंग की जो प्रोसेस है वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है। जैसे ही ये प्रोसेस स्टार्ट होगी आपको बता दिया जाएगा कि ई काउंसलिंग किस तरीके से करनी है और ई काउंसलिंग सभी विद्यार्थियों को करनी है। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप प्रोसेस हो जाएगी। अगर कोई बच्चा ई काउंसलिंग से रह जाता है तो उसको वो ही पुरानी स्टेप जो ओल्ड सैनिक स्कूल की प्रोसेस थी उसी के अकॉर्डिंग आपको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। और जो बच्चा काउंसलिंग करता है तो उनको new Sainik school and old Sainik school की चॉइसेस के अकॉर्डिंग उनको स्कूल प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो सभी विद्यार्थियों को जिस जिसने भी अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है और उन सभी को ई काउंसलिंग की प्रोसेस कंप्लीट करनी है। ई काउंसलिंग की प्रोसेस के बाद में आपकी लिस्ट, आपके जो जिस स्कूल से आपने फॉर्म फिल किया है उस सैनिक स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपकी लिस्ट डल जाएगी, वहाँ से अपना रिजल्ट चेक करना है। बाकी आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं आपको टाइमली डिटेल्स प्रोवाइड करवाता रहूँगा, आपको इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा, जिससे आप बिल्कुल भी डिले नहीं होंगे। और जो भी विद्यार्थी हमारे इस यूट्यूब चैनल पर अब नया जुड़ा है तो वो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि सबसे लेटेस्ट अपडेट मैं आपको इसके अकॉर्ड इसके इस पर प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।